Good morning class third student. आज हम व्याकरण सोपान में एक नया टॉपिक जिसका नाम है Apathit Gadyansh का अध्ययन करेंगे। तो Apathit Gadyansh को पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहूँगी, जिन बातों का हमें ध्यान रखना है जब हम Apathit Gadyansh को हल करेंगे। तो वो कौन सी बातें हैं, चलिए देखते हैं। ये कुछ बातें हैं, हमें इन बातों का ध्यान रखना है जब भी हमारे सामने कोई भी Apathit Gadyansh या फिर पठित गद्यांश भी आता है तो हमें इन बातों का ध्यान रखना है और फिर अपने गद्यांश को हल करना है। पहली बात, दिए गए गद्यांश को दो से तीन बार अच्छी तरह से पढ़ो। तो सर्वप्रथम आपको क्या करना है, जो भी गद्यांश आपको दिया गया है उसको दो से तीन बार तक अच्छी तरह से पढ़ना है। उसके बाद जब आपने पढ़ लिया तो सभी प्रश्नों को एक बार पढ़ो, क्योंकि Apathit Gadyansh के नीचे कुछ प्रश्न दिए होते हैं, उनको हल करना होता है। इसलिए गद्यांश को पढ़ने के बाद अच्छी तरह से आप एक बार प्रश्नों को भी पढ़ेंगे। तो सभी प्रश्नों को भी आपने एक बार पढ़ लिया। उसके बाद जब आप गद्यांश पढ़ रहे हैं तो मुख्य बिंदुओं को रेखांकित करो, और एक बार जब आपने प्रश्न भी पढ़ लिए, फिर अब मुख्य बिंदु जो आएँगे गद्यांश में उनको आप रेखांकित कर लेंगे, जो आपके प्रश्न से मिलते जुलते आपको लगे। उसके बाद आपको क्या करना है, चौथे स्टेप में प्रश्नों के हल ढूँढने का प्रयास करो, और उसके बाद आप अपने प्रश्न जो दिए गए हैं उनको हल करने का प्रयास करेंगे। तो ये कुछ बातें हैं जो हमें गद्यांश को पढ़ने से पहले ध्यान में रखनी है। तो चलिए एक गद्यांश को पढ़ते हैं और उस उदाहरण के साथ देखते हैं। ये एक उदाहरण है गद्यांश का, ये यहाँ से यहाँ तक गद्यांश है और इसके बाद ये प्रश्न पूछे गए हैं। सिंह के बच्चों को शावक कहते हैं। सिंह और सिंहनी दोनों मिलकर बच्चों का पालन पोषण करते हैं, परंतु बच्चों को शिकार करना सिंहनी ही सिखाती है। वह अपने बच्चों को शिकार पर झपटना और पंजे मारना सिखाती है। शिकार को खाने के बाद सिंहनी उनका मुंह चाट कर साफ कर देती है। कभी-कभी बच्चे शिकार के लिए झड़क भी पड़ते हैं। झड़क झगड़ मतलब लड़ाई, झगड़ भी पड़ते हैं। तब सिंहनी माँ आती है और प्यार से उन्हें एक थप्पड़ लगाती है। बच्चे शांत हो जाते हैं। तो ये था हमारा गद्यांश। आप इसे एक दो से तीन बार पढ़ लेंगे और उसके बाद प्रश्नों को देखेंगे। सिंह के बच्चे को क्या कहते हैं? तो आपने पढ़ा, पहली लाइन ही है, सिंह के बच्चे को शावक कहते हैं। तो क्या कहते हैं? ऑप्शन दे रखे हैं आपको, विकल्प हैं, उन विकल्प में से छांटना है। बछड़ा, शावक, मेमना, बिलौटा। तो शावक कहते हैं, हमने पहली लाइन पढ़ी, सिंह के बच्चों को शावक कहते हैं। बच्चों को शिकार करना कौन सिखाता है? तो यहाँ पर तीसरी लाइन है, बच्चों को शिकार करना सिंहनी ही सिखाती है। तो सिंह, सिंहनी, शावक, बच्चे, तो सिंहनी इज द करेक्ट आंसर।
<clears throat> सिंगनी बच्चों का मुँह कैसे साफ़ करती है? तो आपने देखा सिक्स्थ लाइन, शिकार को खाने के बाद सिंगनी उनका मुँह चाट कर साफ़ करती है। तो कौन साफ़ करता है? सिंगनी। सिंगनी बच्चों का मुँह कैसे साफ़ करती है? साबुन से, साबुन और पानी से, पानी से चाट कर। तो चाट कर इज़ द करेक्ट आंसर. बच्चों के झगड़ा करने पर सिंगनी माँ क्या करती है? तो आप देखिए, जब कभी कभी बच्चे शिकार के लिए झगड़ पड़ते हैं, तब सिंगनी माँ आती है और प्यार से उन्हें एक थप्पड़ लगाती है। तो प्यार से एक थप्पड़ लगाती है, तो गुस्से से नहीं लगाती है, प्यार से लगाती है। डांटती है, गुस्से से थप्पड़ लगाती है, प्यार से थप्पड़ लगाती है या आँख दिखाती है, तो प्यार से थप्पड़ लगाती है इज़ द करेक्ट आंसर. तो ऐसे ही आपको गृह कार्य के लिए एक मैं दे रही हूँ अपठित Gadyansh, वो आपको करना है। ये देखिए, ये अपठित Gadyansh आपको गृह कार्य के लिए करना है। गर्मी का मौसम था, एक तालाब में पानी कम हो रहा था, तालाब में बहुत सी मछलियां थीं, तालाब के किनारे एक बगुला रहता था। वह साधु का भेष बनाए बैठा था। मन ही मन वह तालाब की मछलियों को खाने का उपाय सोच रहा था। और यह है Gadyansh और ये नीचे प्रश्न, तालाब के अंदर कौन रहता था, तालाब के किनारे कौन रहता था। पहला प्रश्न है अंदर कौन रहता था, दूसरा किनारे। बगुले ने कैसा भेष बनाया हुआ था और बगुला क्या सोच रहा था। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much.